Hello friends, CompetitionCommunity के weekly current affairs Program में आप सभी का स्वागत है और मैं हूं हेमंत प्रधान। आइए फ्रेंड्स, आज हम देखते हैं पिछले वीक में साइंस टेक और Environment से रिलेटेड उन सभी महत्वपूर्ण बिंदुओं को जो आपके एग्जामिनेशन पॉइंट ऑफ व्यू से इंपॉर्टेंट है। तो पिछले वीक में हमने 27 मार्च तक के current affairs को कवर कर लिया था। आगे हम 28 मार्च से 3 अप्रैल के बीच में सभी महत्वपूर्ण current affairs को कवर करेंगे जो Environment और Science & Technology से रिलेटेड होगा। तो देखते हैं सबसे फर्स्ट पॉइंट आज के सेशन का, जिसमें कि आप ऊपर देख रहे हैं कि विश्व का पहला वन्य जीव बॉन्ड राइनो बॉन्ड के तौर पे ये रिलीज किया गया है। किसके द्वारा? IBRD, International Bank for Reconstruction and Development के द्वारा। ये बॉन्ड किस लिए रिलीज किया गया है? बिकॉज फंड नीडेड है, फंड जनरेट करने के लिए ये बॉन्ड रिलीज किया गया है। कितना फंड जो है इसमें जुटाया गया है? 150 मिलियन डॉलर। और ये फंड का यूज कहां होगा? ब्लैक राइनो के उसके जो एक्सटिंक्ट होने की कगार पर है, विलुप्त होने की कगार पर है, उसके विकास के लिए, उसके सतत विकास के लिए पहला दुनिया का फर्स्ट वन्य जीव बॉन्ड रिलीज किया गया है। It is very very important for examination point of view. याद रखना, ब्लैक राइनो जो बेसिकली रेड डेटा बुक में लिस्टेड है, रेड डेटा बुक आप जानते हैं IUCN International Union for Conservation of Nature के द्वारा रेड डेटा बुक पब्लिश की जाती है। और ये रेड डेटा बुक में दो पेजेस होते हैं, दो कलर होंगे, एक होगा पिंक कलर होता है और एक होता है यहाँ पे व्हाइट कलर। तो यहाँ पे सॉरी ग्रीन कलर। इसमें क्या देखते हैं कि पिंक कलर में जो ज्यादा संकटग्रस्त है, इंडेंजर्ड है, उन स्पीसीज को यहाँ पे रखा जाता है, फ्लोरा फौना को, जंतु वनस्पति को। और दूसरा ग्रीन पेज में हमेशा थोड़ा कम संकटग्रस्त वाले जीवों को यहाँ पे रखा जाता है। और इसकी अलग-अलग कैटेगरी होती है, जैसे कुछ संवेदनशील है उसको हम वीयू से रिप्रेजेंट कर देते हैं। उसके बाद कुछ होता है इंडेंजर्ड, तो इंडेंजर्ड यानी संकटग्रस्त, वनरेबल वीयू मतलब वनरेबल यानी संवेदनशील, इंडेंजर्ड यानी कि यहाँ पे संकटग्रस्त। उसके बाद देखते हैं क्रिटिकली इंडेंजर्ड, अति संकटग्रस्त। और उसके बाद वन से विलुप्त हो गया है ना, एक्सटिंक्ट फ्रॉम वाइल्ड, तो एक्सटिंक्ट फ्रॉम वाइल्ड वन से विलुप्त। और उसके बाद अगर देखते हैं आगे ये पूरी तरह से एक्सटिंक्ट हो सकता है। तो अगर आप यहाँ पे इस सीक्वेंस को समझ पा रहे हैं, यहाँ पे सीक्वेंस को समझ पा रहे हैं, तो कोई भी स्पीसीज विलुप्त कब होता है? जब क्रिटिकली इंडेंजर्ड हो, उसके बाद वनों से विलुप्त हो जाए और उसके बाद पिछले कई सालों तक कोई भी एक भी स्पीसीज अगर नजर नहीं आए दुनिया की किसी भी क्षेत्र में, तो वहां पे देखते हैं वो एक्सटिंक्ट हो जाता है पूरी तरह से। जैसे कि एशियाई चीता जो है वो एक्सटिंक्ट हो गया था, ठीक है, एशियाई चीता एक्सटिंक्ट हो गया था, उसकी कुछ चीजें आ, मिली है, वापस से उसे बसाया जा रहा है, जो हमने प्रीवियस सेशन में हमने देखा था। तो यहाँ पे क्या देखते हैं, ये ब्लैक राइनो जो है क्रिटिकली इंडेंजर्ड है, तो क्रिटिकली इंडेंजर्ड है, यहाँ पे नीचे देख रहे हैं ये रेड डेटा बुक में जो है लिस्टेड है। अब यहाँ पे बेसिकली जो फंड रिलीज किया गया है, जो रेस किया गया है, ये बेसिकली इनके विकास के लिए, ब्लैक राइनो को बचाने के लिए क्या है, यह बॉन्ड जारी किया गया है। अगर यहाँ पे देखिए ब्लैक राइनो के केस में, तो ब्लैक राइनो सिर्फ और सिर्फ केवल अफ्रीका में मिलता है, बाकी कहीं नहीं मिलता, ठीक है। तो वहां के लिए ये क्या हो गया, स्थानिक प्रजाति या एंडेमिक स्पीसीज हो गया। ऐसे प्रजातियां, ऐसे स्पीसीज जो किसी विशेष क्षेत्र में मिलते हैं और कहीं नहीं मिलते, वो क्या कहलाता है, स्थानिक प्रजाति कहलाता है, एंडेमिक स्पीसीज कहलाता है। क्लियर हो गया। तो यहाँ पे अगर ये प्रोग्राम सफल हो जाता है तो फ्यूचर में हम टाइगर, लायन, गोरिल्ला जैसे दूसरे स्पीसीज के उनके नंबर्स बढ़ाने के लिए, उनके संरक्षण के लिए, विकास के लिए इस प्रकार की बॉन्ड रिलीज की, की जा सकती है, ठीक है। और बेसिकली ये कहाँ कहाँ पे किया गया, अफ्रीका के दो, आ, यहाँ पे एंडो एलिफेंट नेशनल पार्क में और दूसरा ग्रेट रिवर नेचर रिजर्व में, ये दो जगह पे यहाँ पे ब्लैक राइनो की संख्या में वृद्धि करने के लिए संरक्षण किया जा रहा है, ठीक है। तो याद रखेंगे फर्स्ट टाइम हुआ है। अब यहाँ पे इस बात को हमको फोकस करना होता है कि क्या इसमें ऐसे कोई कंटेंट है जो प्रीलिम्स के लिए है, जो मेंस के लिए। तो इस टॉपिक में प्रीलिम्स का ये सभी कंटेंट मैंने आपको बताया। और यहाँ पे मेंस के पॉइंट ऑफ व्यू से भी लिख सकते हैं कि संकटग्रस्त के केस में स्पीसीज किसे कहते हैं, तो यहाँ पे सी आर लिखा है, क्रिटिकली इंडेंजर्ड लिखा है, तो यहाँ पे मेंस के पॉइंट ऑफ व्यू से ये पॉइंट याद रखेंगे, किसे इंडेंजर्ड और किसे क्रिटिकली इंडेंजर्ड कहा जाता है। तो यहाँ पे क्रिटिकली इंडेंजर्ड है तो याद रखेंगे, मैं इसका पॉइंट बता रहा हूं, अगर इसकी जो है टोटल जो एडल्ट, टोटल जो मैच्योर टाइप की स्पीसीज की संख्या केवल 50 बची हो, जो प्रौढ़ संख्या होती है, जो मैच्योर टाइप के राइनोज की कुल संख्या केवल 50 हो, और पिछले, पिछले 10 सालों में इसके विलुप्त हो, इसके 90 प्रतिशत, 90% जो है इनकी पॉपुलेशन डिक्रीज हो गई हो, ठीक है। पहला कुल संख्या, प्रौढ़ सदस्यों की संख्या, जो मैच्योर मेंबर्स की संख्या 50 हो, 90% इसका पिछले 10 इयर्स में इसकी पॉपुलेशन डिक्रीज हो गई हो, ठीक है। और इसके लाइक पिछले 10 इयर्स में इसमें क्या है, विलुप्त होने की चांसेस 50% तक हो चुकी हो, मतलब 50% तक ये पिछले, हम ये कह सकते हैं ये विलुप्त होने की प्रोबेबिलिटी या प्रायिकता हो गई हो। तो ये क्या है, क्रिटिकली इंडेंजर्ड में रखा जाता है। आई होप ये पॉइंट सभी को क्लियर हो गया होगा, ठीक है। तो आगे बढ़ते हैं हम अगले आज के स्लाइड में, ठीक है। तो यहाँ पे देखिए नेक्स्ट, नेक्स्ट है कि आईएनएस वलसुरा, आईएनएस का इंडियन नेवी शिप, ये जो देख रहे हैं इंडियन नेवी शिप, तो यहाँ पे एक बहुत बड़ा एक लाइक कह सकते हैं आपकी एग्जामिनेशन के पॉइंट ऑफ व्यू से बहुत इंपॉर्टेंट कंटेंट है कि आईएनएस वलसुला को, वलसुरा को प्रतिष्ठित प्रेसिडेंट कलर यानी राष्ट्रपति निशान के द्वारा सम्मानित किया गया है। ये किस लिए दिया जाता है?
राष्ट्रपति निशान शांति काल में हो चाहे युद्ध काल में हो, दोनों ही परिस्थितियों में इस सैन्य इकाई के द्वारा राष्ट्र के लिए की गई असाधारण सेवा के लिए दिया जाता है ये राष्ट्रपति निशान या फिर प्रेसिडेंट कलर। इससे पहले याद रखें कि किसे दिया गया था, पहली बार इंडियन नेवी को दिया गया था, भारतीय सशस्त्र सेना को दिया गया था, ठीक है, जिसे 27 मई उन्नीस सौ इक्यावन को doctor Rajendra Prasad first president of India के द्वारा राष्ट्रपति निशान से सम्मानित किया गया था। और आईएनएस वलसुरा 1942 से ही सेवा में है। तो आप लोगों को प्रीवियस सेशन में मैंने बताया भी था, भारत का जो नेवल लाइक आर्मी है कह सकते हैं, या नेवी वाला जो पार्ट है वो बिफोर इंडिपेंडेंस भी डेवलप हुआ था, जो प्रीवियस सेशन में हमने डिस्कस किया भी था। और यहाँ पे फिर से देख रहे हैं कि 1942 से सर्विसेज है, यानी कि ब्रिटिश काल से है। अब अभी 2022 अगर हम कर दें तो 2022 के केस में पूरे पूरे लगभग लगभग यहाँ पे आ, कह सकते हैं कि पूरे 80 साल पूरा हो जा रहा है, इसका पूरा 80 इयर्स कंप्लीट हो रहा है। तो यहाँ पे इस बात को ध्यान रखना है कि ये जो आईएनएस वलसुरा को राष्ट्रपति कलर या निशान के द्वारा जो है सम्मानित किया गया, अब इसका काम क्या था बेसिकली कि बदलते हुए टेक्नोलॉजी के दौर में तकनीकी नए नए प्रकार की टेक्नोलॉजिकल इनोवेशन को एडॉप्ट करना, ट्रेनिंग करना। जैसे कि हम देखते हैं यहाँ पे प्रशिक्षण ये पोत है बेसिकली जो नेवी, कोस्ट गार्ड और जितने भी जो अपने फ्रेंड नेशन है उनके अधिकारी नाविकों को आईएनएस वलसुरा पर ही क्या किया जाता है, ट्रेनिंग दिया जाता है, चाहे इलेक्ट्रिकल इलेक्ट्रॉनिक हो, हथियार प्रणाली हो, आईसीटी हो, इंफॉर्मेशन कम्युनिकेशन टेक्नोलॉजी हो, तो इन सब में ये आईएनएस वलसुरा का योगदान है। तो इसलिए याद रखना ये बहुत इंपॉर्टेंट कंटेंट है, ठीक है। आगे बढ़े तो आगे हम देखते हैं कि यूएनईपी, यूएनईपी फ्रंटियर रिपोर्ट 2022 बेसिकली ये टॉपिक किससे रिलेटेड है, नॉइस पोल्यूशन से रिलेटेड है। नॉइस पोल्यूशन या ध्वनि प्रदूषण से रिलेटेड टॉपिक है, ठीक है। और बहुत सारी चीजें इसमें और भी दिख जाएगी। सबसे पहले तो यहाँ पे देखिए यूएनईपी होता कौन है, यानी यूनाइटेड नेशन एनवायरनमेंट जो प्रोग्राम है बेसिकली क्या है। यहाँ पे याद रखोगे जब स्टॉकहोम समिट हुआ था उसके बाद, उसके तुरंत बाद क्या है कि नैरोबी सम्मेलन भी हुआ था। नैरोबी कहाँ है, केन्या में है, ठीक है। तो केन्या में इसका हेडक्वार्टर है, सबसे पहले तो ये जान लें किसका, यूनाइटेड नेशन Environment Program का, ठीक है। 5 जून 1972 को, जिसके कारण हम प्रतिवर्ष 5 जून को एनवायरनमेंट डे मनाते हैं, तो पहली बार स्टॉकहोम समिट हुआ था। उसके फिर ऑब्जर्वेशन की क्या हमने डेवलपमेंट किया, इसको मेजरमेंट करने के लिए, इसको अवलोकन करने के लिए नैरोबी सम्मेलन किया गया था। तो यूनाइटेड नेशन Environment Program के तहत वो आगे बढ़ा। तो फिलहाल इस टॉपिक में याद रखें कि जो यूएनईपी का फ्रंटियर रिपोर्ट है, बेसिकली दुनिया में ऐसा कौन सा जगह है जहां पे नॉइस कम है, बहुत कम है, और कहां पे बहुत ज्यादा है, तो इस चीज को यहाँ पे देखा गया। करीब 66 अराउंड कंट्रीज को इसमें शामिल किया गया था।
अब यहाँ पे देखते क्या है कि इसका जो शीर्षक था noise blaze and mismatch, noise blaze and mismatch इसका थीम था, इसका है, जो हेडिंग था। अब यहाँ पे देखते हैं कि दुनिया में सबसे ज्यादा शोर, शोर जानते हैं, अवांछित ध्वनि को शोर कहते हैं, अनवांटेड जो साउंड है उसको हम नॉइस कहते हैं। तो ये नॉइस जो है इसके इसी कारण क्या है, ध्वनि प्रदूषण होता है। तो बांग्लादेश का ढाका दुनिया का सबसे शोर मचाने वाला शहर है, फर्स्ट है। दूसरा मुरादाबाद उत्तर प्रदेश है, तीसरा पाकिस्तान का इस्लामाबाद है। तो ये तीनों नाम इंपॉर्टेंट है। और कौन सा ऐसा कंट्री है जहां पे सबसे शांत शहर जिसे कहेंगे, तो जॉर्डन में इरबिड जो सिटी है वहां पे है। दूसरा फ्रांस के लियोन, लियोन लिखा है, लियोन भी ऐसा लिख सकते हैं, ठीक है। तो यहाँ याद रखेंगे ये सेकंड है सबसे शांत, और स्पेन की राजधानी मैड्रिड, तो ये थर्ड ऐसा स्थान है जहां पे सबसे कम नॉइस मिलता है। तो भारत में एक तो मुरादाबाद आपने देख ही लिया जो नॉइस ज्यादा है वहां पे। इसके अलावा नॉइस पोल्यूशन में और कौन-कौन से लाइक प्लेस हैं, न्यू दिल्ली है, कोलकाता है, जयपुर है, आसनसोल है, है ना। मुरादाबाद तो ऑलरेडी इंक्लूड कर ही दिए थे। तो ये सबसे ज्यादा भारत की कंटेक्स्ट में सबसे ज्यादा शोर मचाने वाले ऐसे स्थान हैं, ठीक है। फ्रंटियर रिपोर्ट क्यों जारी किया जाता है? ध्वनि प्रदूषण और उसके दीर्घकालिक शारीरिक एवं मानसिक स्वास्थ्य प्रभाव पर, यानी हेल्थ इश्यूज जो होते हैं उसका क्या इंपैक्ट पड़ता है इकोसिस्टम पे, है ना, वो सब चीजों के लिए क्या है ये रिपोर्ट जारी किया जाता है। I think ये बातें सभी को समझ में आ गई होगी। आगे बढ़े तो अब हम देखते हैं आगे कि सरिस्का बा, बाघ अभ्यारण्य और टाइगर रिजर्व राजस्थान के अंदर भीषण आग। आपको पता होगा कि एक आईएसएफआर रिपोर्ट होती है, Indian state of forest report, अभी 2021 का रिसेंट का रिपोर्ट आया हुआ है, ठीक, जो प्रत्येक दो वर्षों में क्या करती है, ये अपनी रिपोर्ट जारी करती है। तो फिर अगर हम यहाँ पे देखें तो ये लाइक बहुत सारी चीजों को बताती है, जैसे कि फॉरेस्ट कवर बताता है, ठीक है, यानी कि हम देखते हैं वनावरण बताता है, वृक्षावरण, ट्री कवर बताता है, कहाँ पे वेरी डेंस फॉरेस्ट है, कहाँ पे डेंस फॉरेस्ट है, कहाँ पे ओपन फॉरेस्ट है, कहाँ हर्ब्स है, कहाँ श्रब है, कहाँ पे बैम्बू होते हैं, बैम्बू के ज़्यादा प्रोडक्शन हो सकते हैं, कहाँ पे कौन सा ऐसा जोन है जहाँ पे हम कहेंगे लाइक कह सकते हैं आग वाला क्षेत्र है, फायर प्रोन एरिया है। तो ऐसे फायर प्रोन एरिया काफी सेंसिटिव जोन होते हैं। जैसे लास्ट ईयर में सिमलीपाल में आग लग गई थी, ठीक है, उत्तराखंड के जंगलों में आग लग गई थी। तो वैसे ही यहाँ पे सरिस्का टाइगर रिजर्व पे भी आग लगी हुई थी। सरिस्का टाइगर रिजर्व कहाँ है आपको एग्जाम में पूछा जाता है, तो याद रखेंगे राजस्थान में। और इसके बारे में कुछ बातें जो समझेंगे यहाँ पे देखिए कि हमको पता है अभी टेक्नोलॉजी हमारे पास लेटेस्ट आ चुकी है, जिसमें कि हम रिमोट सेंसिंग सैटेलाइट की मदद से वहां पे सभी चीजों को मैनेज करते हैं, ऑब्जर्व करते हैं और उसको हम फाइनली मैनेजमेंट करते हैं, जिसमें कि हम आप लाइक सैटेलाइट जो चेतावनी और real time mobile application app के द्वारा हम समझ लेते हैं कि कहाँ पे क्या घटना हो रही है। उसकी उपलब्धता के बावजूद करीब 10 स्क्वायर किलोमीटर जो है जंगल में आग लग गई थी। चूंकि ये टाइगर रिजर्व एरिया है, मतलब ये बहुत सेंसिटिव जोन है, प्रोटेक्टेड एरिया है, उसके बावजूद यहाँ आग लगना मतलब ये चिंताजनक था, इसलिए ये न्यूज का इंपॉर्टेंट है आपके लिए, ठीक है। तो United Nation Environment Program ने 2022 में अपनी वार्षिक फ्रंटियर रिपोर्ट में चेतावनी भी दी थी कि वन अग्नि भारत प्राकृतिक घटना की बहुत, मतलब ये बहुत खतरनाक घटना हो चुकी है आज के दिनों में। जैसे आपको पता होगा ऑस्ट्रेलिया में अब तक का या पूरे विश्व के इतिहास में सबसे भीषण आग लगी थी, ठीक है, जिसके कारण इनका जो ह्यूज लेवल पे बायोडाइवर्सिटी का लॉस होता है और सबसे बड़ी बात उनका नेचुरल हैबिटाट, प्राकृतिक आवास नष्ट हो जाता है, जिसके कारण बहुत ही भारी मात्रा में यहाँ पे जनधन की हानि होती है। बायोडाइवर्सिटी लॉस मतलब एवरीथिंग लॉस, ठीक है, क्योंकि प्रोड्यूसर लॉस हो गया तो बाकी फूड चेन नहीं बन पाती, मतलब वहां पे कुछ भी चीजें नहीं मिलेगी और इवन वहां पे आप लाइक सॉइल की फर्टिलिटी, ग्रीनरी, हर चीजें प्रभावित हो जाती हैं। तो याद रखना उसे डैमेज को कंट्रोल करने के लिए या उस डैमेज की खाना पूर्ति के लिए, क्षतिपूर्ति के लिए बहुत लंबा समय लगता है, ठीक है। तो याद रखना। तो इसमें क्या है, भारतीय वन सर्वेक्षण के अनुसार जो है भारत में कुल 381 जंगलों में आग लगी है वर्ष 2022 तक, ठीक है, मार्च 2022 तक की आग लगी है, जो बहुत ही बहुत ही बड़ा डेटा है, कह सकते हैं फिगर है, और मध्य प्रदेश में सबसे ज्यादा आग लगी थी, ठीक है। तो यहाँ पे टा-, सरिस्का टाइगर रिजर्व के बारे में कुछ बातें याद रखिएगा। ये अरावली पहाड़ियों में स्थित राजस्थान के अलवर जिले में है। 1955 में यहाँ पे वन्य जीव अभ्यारण्य घोषित किया गया और 1978 में इसे बाघ टाइगर, बाघ अभ्यारण्य घोषित कर दिया गया, जिसे कि भारत के प्रोजेक्ट टाइगर में शामिल कर लिया गया। प्रोजेक्ट टाइगर के बारे में हमने कहा था कि 1973 में स्टार्ट हुआ था। अब यहाँ पे क्या देखते हैं कि, अ, लाइक बाघ अभ्यारण्य है और यहाँ पे देख रहे हैं रॉयल बंगाल टाइगर। तो ऐसा नहीं है कि बंगाल टाइगर तो सिर्फ बंगाल में मिलेगा, ये सरिस्का टाइगर रिजर्व में भी मिलता है, ठीक है। और वहां पे वो सेंसिटिव जोन है, उसके बावजूद आग लगना मतलब ये काफी प्रॉब्लमेटिक था। अब यहाँ पे याद रखेंगे कि हिस्टोरिकल पार्ट, ये जो सरिस्का टाइगर रिजर्व है इसी के बीच में एक है कंकरवाड़ी किला रिजर्व, ठीक है, उसके केंद्र में स्थित है। और वहां पे हिस्टोरिक पार्ट ये है, औरंगजेब का नाम आप सभी जानते होंगे। तो औरंगजेब ने अपने भाई दारा शिकोह को सिंहासन के उत्तराधिकार के संघर्ष में इसी किले में कैद किया था, ठीक है। बस ये हिस्टोरिकल पार्ट है, कुछ खास इंपॉर्टेंट है नहीं। और यहाँ पे पांडवों ने भी, भी पांडव खोल में भगवान हनुमान का एक प्रसिद्ध मंदिर भी है इसी के अंदर। तो ये एडिशनल पॉइंट है, बट याद रखना Environmental पॉइंट ऑफ व्यू से ये चीजें इंपॉर्टेंट है, ऊपर की चीजें, ठीक है। अब यहाँ पे याद रखेंगे कि जो, जो, अ, जितने टाइप के जो लॉस हुए, जितने टाइप की यहाँ क्षति होती है, इसकी खाना पूर्ति के लिए एक लंबा समय लगता है और इसी के कारण जो है ये सब की चीजें न्यूज में रहती हैं, जो अक्सर एग्जाम में पूछ दिया जाता है। ठीक, अब यहाँ पे देखिए चिल्का लेक, चिल्का लेक के बारे में क्या जानते हैं? चिल्का लेक भारत के टॉप थ्री ऐसे लार्जेस्ट वेटलैंड में शुमार है। तो यहाँ पे वेट, वहां पे क्या खास बात है, हमने चिल्का लेक का प्रीवियस सेशन में भी डिस्कशन किया था, वहां पे मिलती है एक बहुत ही इंपॉर्टेंट फिश जिसे हम कहते हैं डॉल्फिन। ठीक है, डॉल्फिन फिश मिलती है। तो डॉल्फिन के, के नंबर्स ओवरऑल ओडिशा में इंक्रीज हुआ है, लेकिन यहाँ पे चिल्का लेक में डिक्रीज हुआ है। तो यहाँ पे याद रखें, ओडिशा के तट उसके जितने भी कोस्टल या जितने भी वहां पे जल निकाय हैं, वाटर बॉडीज हैं, वहां पे डॉल्फिन की आबादी में वृद्धि हुई है, पॉपुलेशन में ग्रोथ हुआ है। बट चिल्का लेक में ये जो है डॉल्फिन जो है उसके नंबर्स डिक्रीज हुए हैं और बेसिकली इरावदी डॉल्फिन की संख्या जो है गिरावट दर्ज की गई है। ठीक है, बेसिकली डॉल्फिन की छह प्रजातियां हैं, ये इंपॉर्टेंट है नहीं वैसे। ठीक है, तो इरावदी का जो है यहाँ पे लाइक उनके नंबर्स जो है डिक्रीज हुए, याद रखना। जब यहाँ पे इस इरावदी डॉल्फिन की बात करते हैं, चूंकि चिल्का लेक फेमस होता है, कई कारणों से फेमस है जो हम नेक्स्ट स्लाइड में भी पढ़ेंगे, तो वहां पे जो डॉल्फिन मिल रही है इरावदी डॉल्फिन, ये भी किस में आता है, याद रखेंगे आईयूसीएन की लिस्ट जो है इंडेंजर्ड में आता है, ई एन इसे रिप्रेजेंट करेंगे। ठीक है, और यहाँ पे सिटेस, सिटेस के अपेंडिक्स वन में है। प्रीवियस क्लास में भी मैंने सिटेस का फुल फॉर्म पूछा था, ये बहुत इंपॉर्टेंट है, एग्जाम में पूछा जा चुका है। आईयूसीएन सिटेस का फुल फॉर्म मुझे लिख के बताइए। ठीक है, और यहाँ पे याद रखें कि वाइल्ड लाइफ प्रोटेक्शन एक्ट 1972 के यहाँ पे जो शेड्यूल वन में ये क्या है, शामिल है। कौन सा? ये आपका डॉल्फिन। तो ये एग्जाम में पूछा जाता है, ध्यान रखेंगे। 1972 वाइल्ड लाइफ प्रोटेक्शन एक्ट के थ्रू ही नेशनल पार्क बनाए जाते हैं, वाइल्ड लाइफ सेंचुरी बनाए जाते हैं। ठीक है, तो इन सभी बातों को याद रखना है आप लोगों को, बार बार इसे अलग से किताब में पढ़ने की कोई जरूरत नहीं है। रेगुलर current affairs के साथ साथ इसे पढ़ते चलिए, आपको बहुत मजा आने वाला है। ठीक है, ये बातें आपको याद हो गई। अब यहाँ पे देखते हैं कि इस चिल्का लेक की खास बात, यहाँ पे देखते हैं माइग्रेटरी स्पीसीज, माइग्रेटरी बर्ड्स जो हैं, जब ठंड के महीने में, जब साइबेरियन कंट्री से जहां पे एक्सेस या बहुत ही निम्न ताप जो है आप लाइक चली जाती है, बहुत कम ताप के जाने के कारण, वहां पे जो बर्ड्स होते हैं सरवाइव करने के लिए यहाँ भारत में आ जाते हैं। और भारत में जब ठंड का सीजन होता है उनके लिए वो समझिए लाइक समर है कह सकते हैं, यानी कि कंपेरेटिवली साइबेरिया की तुलना में यहाँ तो ठंड कम पड़ती है, तो फिर भी इनके लिए फेवरेबल कंडीशन होता है। और यहाँ पे पूरे समर तक ये रहते हैं, जब समर में यानी गर्मी बढ़ने लगती है फिर वापस अपनी जगह चले जाते हैं। ठीक है, तो यहाँ पे चिल्का लेक वेटलैंड के पॉइंट ऑफ व्यू से इंपॉर्टेंट है, टूरिज्म के पॉइंट ऑफ व्यू से इंपॉर्टेंट है, माइग्रेटरी बर्ड्स आते हैं और इनका या, यहाँ पे कहना चाहिए ये अपना ब्रीडिंग पीरियड भी यहीं पे गुजारते हैं, अपना जो है लाइक जो रिप्रोडक्शन पार्ट भी यहीं पे गुजारते हैं। तो ये पॉइंट याद रखेंगे आप।
अब चिल्का लेक एशिया का सबसे बड़ा लैगून है और दुनिया का सबसे आ, दूसरा दूस, है आपका बड़ा लैगून। लैगून समझते हैं कि जब समुद्र का पानी किसी ऐसे टेरेस्ट्रियल या स्थलीय क्षेत्र में घुसता है और वो लॉक हो जाता है, तो वो जो क्षेत्र है उसे हम लैगून कहते हैं। तो एशिया का सबसे बड़ा लैगून है और दुनिया का सेकेंड लार्जेस्ट लैगून है चिल्का लेक, ठीक। तो यहाँ पे शीतकाल के दौरान जो अभी मैंने बताया था माइग्रेटरी स्पीसीज, प्रवासी पक्षी आते हैं और लाइक जैसे भरतपुर बर्ड सेंचुरी हमने देखा था प्रीवियस सेशन में, वहां पे भी आते हैं, तो यहाँ पे भी उसी प्रकार की चीजें आती हैं, माइग्रेटरी स्पीसीज आते हैं। चिल्का लेक को 1981 में आप लाइक रामसर कन्वेंशन जो वेटलैंड यानी नम भूमि संरक्षण के लिए आप लाइक चिन्हित किए जाते हैं, तो अंतर्राष्ट्रीय महत्व का पहला भारतीय आर्द्र भूमि नामित किया गया था 1981 में, याद रखेंगे। ये मैंने पहले बताया जैसे वेम्बनाड है, सुंदरबन है, वैसे ही ये एक वेटलैंड है सुंदर लाइक चिल्का, जो टॉप थ्री लार्जेस्ट वेटलैंड में गिना जाता है, ठीक है। अब यहाँ पे देखते क्या है, जो इरावदी डॉल्फिन है उन्हें अक्सर क्या है सात पाड़ा द्वीप के पास देखा जाता है। ये जो चिल्का लेक है, लेक है ये Puri district, Khurda district and Ganjam district में बेसिकली उतना बड़े एरिया में फैला हुआ है। आप करीब 100 किलोमीटर आसपास जाएंगे तो भी आपको चिल्का लेक देखने को मिल जाएगा, अगर उस खुर्दा रोड वाले एरिया में जाएंगे तो, ठीक है। तो ये इतना बड़ा है क्योंकि बैक वाटर है, बैक वाटर लॉक हो गया है, ठीक है। तो ये पॉइंट आपको याद रखना है। अब यहाँ पे बाकी चीजें कुछ खास है नहीं, एक है एक बर्ड सेंचुरी भी यहाँ पे है इसी लैगून क्षेत्र में, जो 16 वर्ग किलोमीटर में फैला हुआ है, नलबाना द्वीप के पास, ठीक है। फॉरेस्ट ऑफ रीड्स कहा जाता है इसको, ठीक है। बस इतना याद रखें। इसके बाद हम देखते हैं कि अंटार्कटिका विधेयक, यानी ये बिल है बेसिकली पॉलिटी का है, लेकिन यहाँ पे थोड़ा सा Environmental एंगल है कि आपको पता होगा अंटार्कटिक और आर्कटिक, अभी आज के सेशन में उसे कवर करने वाले हैं कि हमारा वैज्ञानिक अनुसंधान केंद्र है, क्या क्या नाम है अभी हम उसे पढ़ने वाले हैं। तो बस याद रखना, यहाँ पे रिसर्च को और आगे बढ़ाने के लिए और वहां पे जो गतिविधि है, ठीक है, जितने भी गतिविधियां हैं वहां पे उसको बढ़ाने के लिए, ठीक है, अंटार्कटिक पर्यावरण की रक्षा, पूर्वी अंटार्कटिक और वेडेल सागर को समुद्री संरक्षित क्षेत्र के रूप में नामित करने हेतु यूरोपीय संघ को हमने क्या किया था, समर्थन दिया था। और हमको पता है कि वहां पे जो बर्फ है वो पिघल रही है, तो 100 किलोमीटर लंबे हिम शैल जो कि तीव्रता से पिघल रहा है, वहां औपचारिक रूप से हम वहां के संसाधनों का प्रयोग कर पाए। और ग्लासगो वायु जलवायु शिखर सम्मेलन के बाद हम उसे अब लाइक पूरे विश्व सिनेरियो में उसे ग्लासगो नाम भी दिया गया था, तो वहां के संसाधनों का फ्यूचर में हमको यूज करना है। और बेसिकली हम यहाँ पे जितने भी रिसर्च के पॉइंट ऑफ व्यू से जितने भी गतिविधि हैं उनको हमको उनके विवादों को विनियमित करने के लिए इस प्रकार का लाइक विधेयक हम ला रहे हैं, ताकि एक लाइक एक लेजिटिमेट तरीके से विधिक रूप से हम क्या करें, अंतर्राष्ट्रीय स्तर पर हम शामिल कर सकें और उसे हम विनियमित रेगुलेट कर सकें। इसे और अच्छे से क्लियर करेंगे आने वाले स्लाइड में, ठीक है। अब यहाँ पे देखिए world energy transition outlook report 2022 कौन जारी करता है? I R E N A IRENA के द्वारा, इंटरनेशनल रिन्यूएबल एनर्जी एजेंसी। स्वच्छ ऊर्जा, अक्षय ऊर्जा है ना के लिए एजेंसी कौन है विश्व स्तर पर? इरीना द्वारा बर्लिन एनर्जी ट्रांजिशन डायलॉग में वर्ल्ड एनर्जी ट्रांजिशन आउटलुक ये जो है जारी किया गया है। बस याद रखें उसका उद्देश्य क्या है कि जो भी हमारे पास टेक्नोलॉजी है उसके आधार पर हम अधिक से अधिक रिन्यूएबल एनर्जी यानी अक्षय ऊर्जा को हम हासिल करें और हम मध्य शताब्दी तक शुद्ध शून्य उत्सर्जन लक्ष्य, नेट जीरो एमिशन, किसका? कार्बन का। कार्बन जो है बेसिकली ग्लोबल वार्मिंग के लिए रिस्पॉन्सिबल है और यदि कार्बन एमिशन कम करेंगे तो ग्लोबल वार्मिंग से बचा जा सकता है। हमारा पेरिस एग्रीमेंट का भी लक्ष्य है कि 1.5 डिग्री सेल्सियस से हमारे पूर्व औद्योगिक जो स्तर है उससे नीचे लाना है, जिसमें यह कहा भी गया है कि 1.5 डिग्री सेल्सियस पेरिस समझौते के तहत सामाजिक आर्थिक प्रभावों का निरीक्षण करना है और नवीकरणीय ऊर्जा को ज्यादा से ज्यादा हम हासिल करना है हमको, ठीक है। और यहाँ पे याद रखना कि ये जो एनर्जी आउटलुक है इसकी रैंकिंग भी है, जिसमें कि टॉप स्टार्टिंग के टॉप थ्री में कोई आते भी नहीं है, ठीक है। इसके बाद कुछ ऐसे कंट्रीज आते हैं तो वहां पे उसकी अलग से इंडेक्स या लिस्ट दी जाती है ना। आज उस लिस्ट को हम कवर नहीं कर रहे हैं यहाँ पे, लेकिन याद रखेंगे उसको भी हम फ्यूचर में कवर करेंगे, तो कुछ और इसके साथ डायमेंशन जुड़ा हुआ है इसलिए मैंने उसे रोक के रखा है, ठीक है। तो आगे हम पढ़ेंगे उसे। तो जितना भी जो भी ऑब्जेक्टिव है बेसिकली अक्षय ऊर्जा, रिन्यूएबल एनर्जी, नवीकरणीय ऊर्जा या को भी हमको हासिल करने का हमको लक्ष्य रखना है। और इसके लिए ये एक कहना चाहिए सबको एक निर्देश दिया जाता है या एक रिपोर्ट पब्लिश की जाती है, अकॉर्डिंगली उसी के हिसाब से पॉलिसी बनाई जाती है, नीतियां बनाई जाती हैं। तो जैसा कि भारत का वर्तमान का जो परिदृश्य है, अगर हम इसके एनर्जी ट्रांजिशन को देखें तो देश में ऐसे रिन्यूएबल एनर्जी की कुल क्षमता कितनी, यहाँ पे देखेंगे 150.54 गीगावाट, ये जो है 30 नवंबर 2021 की स्थिति में, अभी फरवरी, अभी जो है अप्रैल 2022 है, इसके पहले जो है कोई मतलब इसके बाद कोई भी ऐसा रिपोर्ट जारी नहीं किया गया है, इसलिए जो लेटेस्ट रिपोर्ट है वो यही है, जिसमें कि हमको देखो सोलर एनर्जी से 48.55 गीगावाट है ना, और विंड एनर्जी से 40 पॉइंट यहाँ पे 03 गीगावाट है ना, स्मॉल हाइड्रो पावर प्रोजेक्ट से 4.83 गीगावाट, ठीक है, बायो बायोमास पावर से 10.62 गीगावाट, हाइड्रो हाइड्रो पावर से क्या है आप देखते हैं 46.51 गीगावाट और परमाणु ऊर्जा आधारित जो बिजली है वो 6 गीगावाट थी। ये हमारा लास्ट इंडेक्स था। तो आपको पूछा भी जाता है कि कौन सी एनर्जी, कौन से इसमें एनर्जी का प्रोडक्शन सबसे ज्यादा होता है रिन्यूएबल में, तो क्या विंड पहले है या सौर पहले, सोलर पहले? तो यहाँ पे देखेंगे 48 जो है आपका सोलर है, तो ये फर्स्ट होगा। और भारत विश्व की सबसे बड़ी में से चौथी बड़ी विंड एनर्जी जो है इसमें कैपेसिटी है, ठीक है। सबसे बड़ी कौन सी यहाँ पे देख रहे हैं, चौथी सबसे बड़ी है भारत जो है पवन ऊर्जा क्षमता है, ठीक है। और कुल जीवाश्म आधारित ऊर्जा क्षमता को 157.32 गीगावाट तक लाता है, जो कि 392.01 गीगावाट की कुल स्थापित बिजली क्षमता का 40.1% है, ठीक है। कुल मिलाकर ये समझें कि हमको आने वाले समय में फॉसिल फ्यूल यानी जीवाश्म ईंधन पर निर्भरता खत्म करनी है और ज्यादा से ज्यादा हमको renewable energy, hydrogen energy, biomass energy, इन सभी चीजों पर फोकस करना है। हाइड्रोजन एनर्जी को और क्या कहा जाता है? फ्यूचर का फ्यूल कहा जाता है, भविष्य का ईंधन कहा जाता है। और हमने याद रख याद रखना कोप 26 में भारत ने घोषणा की, एग्जाम में पूछा जाता है कि वर्ष 2070 तक पांच सूत्री कार्य योजना के हिस्से के रूप में भारत तटस्थता तक पहुंच जाएगा और 2030 तक उत्सर्जन को 50% तक कम करेगा, ठीक है। ये हमारा उद्देश्य है, ये लाइन वेरी वेरी इंपॉर्टेंट है, याद रखेंगे। और ऊर्जा ट्रांजिशन सूचकांक में भारत का स्थान 87 है आउट ऑफ 110, ठीक है। ये पॉइंट भी आपको याद रखना है, ठीक है। इसके बाद हम देखते हैं कि नेत्र परियोजना, नेत्र परियोजना बेसिकली इसरो का है, है ना। इसरो के बारे में कुछ बताने की जरूरत नहीं है। इंडियन स्पेस रिसर्च ऑर्गेनाइजेशन जिसका हेडक्वार्टर बेंगलुरु है, इसके जो है एक नया स्कीम परियोजना लागू किया गया है, स्टार्ट किया गया है नेत्र परियोजना। और 2019 में भारतीय उपग्रहों को मलबे एवं अन्य खतरों से सुरक्षित रखने के लिए यह नेत्र परियोजना बेसिकली लॉन्च किया गया था, जो फंक्शनल होते जा रहे हैं। इसके अलग-अलग सेंटर्स बन रहे हैं विभिन्न स्थानों पर, रडार, टेलीस्कोप, कंट्रोल सेंटर्स और डेटा प्रोसेसिंग यूनिट्स आदि स्थापित किए जा रहे हैं, ताकि जितने भी, जैसे हम पिछले 50 सालों में जितने भी सैटेलाइट में छोड़े हैं, क्या सभी फंक्शनल है क्या नहीं? तो कुछ ऐसे हैं जो फंक्शनल है, बाकी चीजें वो इस प्रकार घूम रही हैं। तो ये जो घूम रहे हैं अलग-अलग प्रकार के, लाइक डिफरेंट टाइप के, लाइक कह सकते हैं सैटेलाइट के पार्ट, तो ये सभी पार्ट जो है आपको याद रखना, किसी सैटेलाइट जो फंक्शनल है, कोई सैटेलाइट फंक्शनल सैटेलाइट है, ये क्या टकरा जाएंगे तो उसे डिस्ट्रॉय कर सकते हैं।
तो हमारा जो फंक्शन चल रहा है, जो कार्य क्रियाशील है, वो अब खत्म हो सकता है। तो इन मलबों को हटाना जो कोई काम के नहीं है, उन कचरे को साफ करने के लिए हमारे हमने नेत्र परियोजना लॉन्च किया है, जो हमको पहले से एक, एक चेतावनी दे देता है, एक पहला ही अलर्ट दे देता है। चेतावनी प्रणाली है, अर्ली वार्निंग सिस्टम है। अकॉर्डिंगली हम उस सैटेलाइट को दूसरी दिशा में हम क्या कर सकते हैं, डेविएट कर सकते हैं, ठीक है, उसकी दिशा को बदल सकते हैं। तो ये बातें आपको याद रखनी है। इसके बाद हम देखते हैं, ठीक है, ये बड़ा इंपॉर्टेंट है आज के सेशन का, जो बेसिकली महासागर विज्ञान आ, से रिलेटेड है और ये एग्जाम में के पॉइंट ऑफ व्यू से इंपॉर्टेंट है, ये इंडिया जीएस के पॉइंट ऑफ व्यू से भी इंपॉर्टेंट है। तो याद रखें क्या है, ध्रुवीय विज्ञान और क्रायोस्फीयर रिसर्च, ठीक है, जिसे हम क्या कह रहे थे, polar science and cryosphere PASER के योजना को जारी रखने की मंजूरी दी गई है। तो पेसर का फुल फॉर्म भी यहाँ पे हमको समझना होगा। तो बेसिकली जो है पोलर, पोलर जो है पोलर साइंस एंड क्रायोस्फीयर, ठीक है, उसे पेसर कहा जाता है। को यहाँ पे याद रखना है कि उसमें कुछ ऐसे पिलर्स हैं जो हमको पोलर रीजन, जैसे कि आपको पता है ये पृथ्वी है, ये इक्वेटर है, ये नॉर्थ पोल है, ये साउथ पोल है, आर्कटिक और अंटार्कटिक का ये पार्ट में हमको रिसर्च बढ़ाना है। तो यहाँ पे अगर आप प्रीवियस ईयर्स के पेपर्स वगैरह देखेंगे तो यहाँ से क्वेश्चंस पूछे गए हैं, जिसमें कि अंटार्कटिका पे हमारा कौन सा वैज्ञानिक अनुसंधान केंद्र है, आर्कटिक सेंटर पे कौन सा ऐसा हमारा अनुसंधान केंद्र है, ये पूछा गया है। तो इसी पार्ट को हम यहाँ पे पढ़ने वाले हैं। तो देखिए ये जो पेसर प्रोजेक्ट है, पेसर जो स्कीम है, यहाँ पे देख रहे हैं कि जगह जगह पे ये जो है मेल्ट हो रहा है। क्या? अंटार्कटिका, आर्कटिक दोनों ही जगह पे ये जो ग्लेशियर्स हैं ये पिघल रहे हैं। अब आने वाले समय में हमको यहाँ पे उपलब्ध संसाधनों का उपयोग करना है, क्योंकि पूरी दुनिया उसके पीछे पड़ी है, ठीक है। अब यूएसए, चाइना, रशिया सब पीछे पड़े हैं, तो हम भी क्या है उस कदम में आगे बढ़ाते हुए हम 1983 से ही वहां अपना कदम रख दिया और पहली बार हमने दक्षिण गंगोत्री हमारा वैज्ञानिक अनुसंधान वहां पे संस्थान हमने स्थापित किया। अब दक्षिण गंगोत्री कुछ समय बाद जो है वो डिस्ट्रॉय हो गया, मतलब वो अब फंक्शनल नहीं है। तो उसके बाद हमने दूसरा और तीसरा और भी हमने इस प्रकार का रिसर्च सेंटर हमने स्थापित किया, जिसे हम थोड़ी देर में पढ़ेंगे। तो ये जो रिसर्च का पार्ट है, ये रिसर्च के पार्ट में हम देखते हैं पेसर में ऐसे जो घटक शामिल हैं, इसमें हम देखते हैं ध्रुवीय अनुसंधान पोत का निर्माण करना है, अंटार्कटिक क्षेत्र में तीसरे शोध आधार का निर्माण करना है। जैसे कि हमने यहाँ पे देखा क्या क्या है, पहला है दक्षिण गंगोत्री, दक्षिण गंगोत्री, और दूसरा हम यहाँ देखते हैं क्या है, वो है दूसरा है, इसे हम कहते हैं मैत्री, और तीसरा हम यहाँ पे देखते हैं, तीसरा नाम है उसे कहते हैं भारती। तो भारती ये क्या है, हमारा तीसरा शोध संस्थान है, 2015 में इसे स्थापित किया गया था, ठीक है, नवीनतम है। कहाँ पे? अंटार्कटिक में, ठीक है, आर्कटिक नहीं कहा हूं, आर्कटिक में भारतीय वैज्ञानिक प्रयास का नाम क्या है? आर्कटिक में हम कहें तो उसका नाम है हिमाद्री, ठीक है, हिमाद्री। अभी ये बातें याद रखनी है, ये चारों ना, ये दक्षिण गंगोत्री पूछा जा चुका है, हिमाद्री पूछा जा चुका है, मैत्री, भारती सब इंपॉर्टेंट है, ठीक है। और क्या काम करना है, ध्रुवीय अभियान में जो है रिसर्च करना है, दक्षिणी महासागर अभियान में रिसर्च करना है। और याद रखें ये सब जो पेसर जो चलाया जाएगा बेसिकली कौन करेगा, National Centre for Polar and Ocean Research, ठीक है, इसके द्वारा एनसीपीओआर कहा जाता है, उसके माध्यम से ये क्रियान्वित किया जाता है। मैं इसे और अच्छी तरीके से बता देता हूं कि यहाँ पे देखेंगे अगर हमको रिसर्च देखना है तो दो चीजें हमने देखा, एक है आर्कटिक, आर्कटिक और दूसरा हम यहाँ पे समझेंगे अंटार्कटिक। तो क्या है अंटार्कटिक, ठीक। तो अंटार्कटिक में हमने पहले स्टार्ट किया था अपना जर्नी 1983 से ही, और उन्नीस सौ चौरासी में हमने यहाँ पे दक्षिण गंगोत्री जो है पहला हमारा वैज्ञानिक अनुसंधान संस्थान स्थापित किया। अब ये बेसिकली अनुसंधान संस्थान स्थापित करने का उद्देश्य क्या है, वहां पे क्या है, वैज्ञानिक रिसर्च करना, वहां के संसाधनों का यूज करना, वहां पे जलवायु का अध्ययन करना, वहां पे लाइक भारत का अपना स्थान जो है सुरक्षित करना, क्योंकि मेल्ट होता जा रहा है, करीब 100 किलोमीटर के आसपास का एक बड़ा ग्लेशियर तेजी से पिघल रहा है, ठीक है। तो यहाँ पे याद रखेंगे दक्षिण गंगोत्री के बाद जो है दूसरा मैंने नाम किया था मैत्री दिया था, और तीसरा नाम नहीं था भारती, ठीक। वैसे ही आर्कटिक क्षेत्र में हमारा जो शोध चल रहा है उसमें हम बहुत लेट में गए और दो हजार, लाइक आठ के समय जो है हमने 2007 है, प्लीज करेक्ट, 2007 में हमने प्रवेश किया और 2008 में हमने यहाँ पे हिमाद्री नाम का हमारा बेस स्टेशन वैज्ञानिक अनुसंधान संस्थान यानी वहां पे स्टेशन हमने वहां पे स्थापित किया। ये अपने आप में इस प्रकार के अनुसंधान संस्थान वहां पे स्थापित किए जाते हैं क्योंकि इस टाइप के सिर्फ ही होगा वहां पे, ठीक है। तो ये बातें आपको याद रखनी है। तो आज के सेशन में बस इतना ही रखते हैं, मिलते हैं नेक्स्ट सेशन में कुछ नए कंसेप्ट के साथ, कुछ नए न्यूज के साथ जो साइंस टेक और Environment पे आपको ज्यादा बेहतर अप्रोच प्रोवाइड कर सके। तो आज के इतना रखते हैं। Thank you so much, have a nice day.